आज का जो टॉपिक है वो Blanding के ऊपर है, स्पेशली बिगिनर्स के लिए ये टॉपिक, बिकॉज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Blanding क्यों ज़रूरी नहीं है। मैं इस टॉपिक के ऊपर आज का जो पूरा वीडियो है, दो आर्टवर्क मैं इस वीडियो में करूंगा। एक आर्टवर्क होगा जिसमें बिल्कुल भी Blanding नहीं होगा, सिर्फ पेंसिल के स्ट्रोक्स दिखाई देंगे, और एक आर्टवर्क करूंगा जिसमें Blanding होगा। दोनों आर्टवर्क को आप कंपेयर करना। और काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो Blanding को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लेते हैं और शेडिंग हैचिंग को बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं, सीरियसली नहीं लेते हैं। अभी तो सिर्फ फोकस करना है कि कैसे अपने आर्टवर्क को इम्प्रूव किया जा सकता है। Blanding अगर आप करोगे ज़्यादा से ज़्यादा, आपका आर्टवर्क इम्प्रूव नहीं होगा। मैं Blanding करता हूँ बिल्कुल, इससे मैं एग्री करता हूँ कि मैं Blanding करता हूँ, बट मैं Blanding करता हूँ आर्टवर्क के एकदम फिनिश में। एक जब आर्टवर्क एक फिनिश हो जाए या फिर आर्टवर्क का कुछ पार्ट, एक पार्ट फिनिश हो जाता है ना, उस समय मैं Blanding करता हूँ। और Blanding क्यों? थोड़ा स्मूथनेस के लिए। लोग क्या करते हैं, पेपर स्टम्प का यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं। मैं वैसा नहीं, ब्रश लिया, ब्रश से एक ज़्यादा हल्का स्ट्रोक दे दिया, थोड़ा स्मूथनेस आ जाए, बस इतना ही मैं यूज़ करता हूँ। ओके, तो वीडियो में और भी ज़्यादा बातें करेंगे, आपको समझाऊंगा कि इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, इस आर्टवर्क में क्या कर रहा हूँ, Blanding वाले में मैं क्या कर रहा हूँ, और जो शेडिंग है उसमें मैं क्या कर रहा हूँ। ठीक है, जो सिर्फ शेडिंग का है उसमें, उस आर्टवर्क में मैं क्या कर रहा हूँ, और जो Blanding में है आर्टवर्क उसमें मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों के बारे में मैं अच्छे तरीके से बता, बताऊँगा इस वीडियो में। Without any further do start करते हैं आज का वीडियो। गाइस, यहाँ पर मैं अभी दो स्टिल लाइफ ड्रॉ करूँगा और एक में शेडिंग और Blanding होगा और एक में सिर्फ शेडिंग होगा। ओके, पहले तो मैं जल्दी से जल्दी दो स्टिल लाइफ ड्रॉ कर लेता हूँ। अभी मैंने दो स्टिल लाइफ ड्रॉ कर लिया है और ये जो स्टिल लाइफ है इसमें सिर्फ शेडिंग होगा, Blanding बिल्कुल भी नहीं होगा। और ये जो स्टिल लाइफ है इसमें Blanding होगा शेडिंग के बाद। ओके, तो अभी दोनों को मैं ड्रॉ करूँगा, आप अच्छे तरीके से देखिएगा। अभी यहाँ पर देखिए, मैं बता दूँ कि पहले किन किन चीज़ों पे मैं फोकस करूँगा। मैं फोकस करूँगा वैल्यूज़ के ऊपर, सबसे फर्स्ट वैल्यूज़ के ऊपर फोकस करूँगा। उसके बाद मैं फोकस करूँगा कि ये सही तरीके से प्रोपोर्शंस क्या सही तरीके से हैं या नहीं है। ओके, बस इन दोनों चीज़ों में, बिकॉज ये एज अ Twenty two twenty five minutes का एक स्टिल लाइफ स्टडी आप बोल सकते हो उसको, बट ये एक Tutorial है, बट मैंने एक स्टिल लाइफ स्टडी किया है ये। तो ये ज़्यादा डिटेलिंग में ज़्यादा इम्पोर्टेंस से ये नहीं होगा, जस्ट एक एज अ रफली ड्राइंग होगा। ओके, अभी देखिए यहाँ पर बिल्कुल ही रफली मैंने आउटलाइन किया है और आउटलाइन का जो वीडियो है वो आपको आ, मिलेगा बहुत ही जल्द मेरे चैनल पे। सो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अभी बात करते हैं इस ड्राइंग के ऊपर। ये जो है इसमें मैं बिल्कुल भी Blanding नहीं करूँगा, सिर्फ शेडिंग करूँगा। इसलिए मैं अभी इसमें सिर्फ शेडिंग पे फोकस करूँगा, नहीं कि Blanding में ज़्यादा फोकस करा करूँगा। जो बिगिनर्स एक्चुअली में करते हैं, Blanding पे ज़्यादा फोकस करते हैं, शेडिंग पे बिल्कुल ही इम्पोर्टेंस नहीं देते, उसको बिल्कुल ही मतलब इम्पोर्टेंस तो नहीं ही देते, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पर मैं बिल्कुल एक रफली शेडिंग अलग-अलग एंगल से मैं एक रफली शेडिंग बना रहा हूँ, ठीक है। जो जिस जगह मैं कर रहा हूँ वो डार्क पार्ट है और उसका अपोजिट साइड से लाइट आ रहा है। यहाँ पर देखिए, और जितने भी सारे मटेरियल्स मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बट मटेरियल्स इंपॉर्टेंट नहीं होते, जैसा मैं बोलता हूँ मटेरियल्स इंपॉर्टेंट नहीं होते, स्किल इंपॉर्टेंट होता है और इम्प्रूवमेंट जो है वो इम्पोर्टेंट होता है। आप कितना जानते हो, किसके बारे में कितना नॉलेज है, वो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट होता है। वो होगा तो आप किसी भी मटेरियल से बना लोगे, बट आपको अगर लगा कि हाँ ये मटेरियल अच्छा होगा मेरे लिए अभी और इसको बना लेके अच्छा होगा, तो डेफिनेटली मैं मटेरियल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। मतलब जो इम्पोर्टेंट मटेरियल्स हैं जैसे कि आर्ट लाइन का पेंसिल हो गया, उसके बाद नॉर्मल इरेजर, ज़्यादा कोई हाई फाई मटेरियल मैं यहाँ पर यूज़ नहीं कर रहा हूँ। Blanding के लिए मैं टिश्यू पेपर यूज़ करूँगा, कॉटन बड यूज़ करूँगा, उसके बाद मैं जो ब्रश हैं वो यूज़ करूँगा, Blanding स्टम्प मैं यूज़ नहीं करूँगा। तो इन सारे चीज़, ये सारे चीज़ें आपके पास होंगी और एनी शॉप पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का लिंक देकर कुछ फ़ायदा है नहीं, बट मैं ज़्यादा चीज़ों का लिंक दे दूँगा जो आपको ड्राइंग में थोड़ा बहुत हो सके तो हेल्प करेंगे। ज़्यादा तो आपका जो स्किल है, कितना इम्प्रूवमेंट है वो मैटर करता है, बट हाँ मटेरियल से थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, आपका जो मतलब ईजी हो जाता है आपके लिए, बस इतना ही फ़र्क पड़ता है और कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। अभी देखिए मैं यहाँ पर इसका जो हैंडल है उसको ड्रॉ कर रहा हूँ और बिल्कुल ही रफली कर रहा हूँ, मतलब रफ एक शेडिंग से जगह को फिल कर रहा हूँ, बस ये आप समझ लीजिए। अभी देखिए यहाँ पर मैंने इस जो जार है उसका मैंने वैल्यूज़ को देख लिया है और वैल्यूज़ को वैसे ही करते जा रहा हूँ। और देखिए यहाँ पर लाइंस जा रहा है, ठीक है, एक एक के बाद एक लाइंस जा रहा है, यहाँ पर आपको लाइंस दिखेंगे ऑपोजिट साइड से आते हुए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मुझे लगा कि यहाँ पर एक हाईलाइट है, तो हाईलाइट को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। ऐसा कुछ है नहीं कि यहाँ इस पोर्शन पे ही हाईलाइट है इसको ड्रॉ करना, because thirty minute ट्वेंटी फाइव मिनट के स्टडी में ये सब नहीं देखा जाता। उसका जो इम्प्रेशन है वो कैसे देना है ये दिखा जाता है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर मैं रफली एक शेडिंग कर रहा हूँ, बिल्कुल भी ब्लेंड नहीं कर रहा हूँ, एक रफ शेडिंग है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इस वीडियो का बनाने का जो मेरा मोटिव, मेन मोटिव जो है ना, वो है कि ब्लेंडिंग पे ज़्यादा लोग फोकस करते हैं, जो आजकल मैं देखता हूँ बहुत ज़्यादा। हर एक वीडियो पे मैं वीडियो जो देखता हूँ उसमें बहुत ज़्यादा देखता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए मेरा जो वाइट चारकोल पेंसिल है उसका मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर। यहाँ इसको लेने में, इसको यूज़ करने में मुझे सबसे बड़ा फ़ायदा क्या हुआ पता है? आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्लेंड हो जा रहा है, ये जो चीज़ है ना ब्लेंड हो जा रहा है। बट ये मैं शेडिंग अगर अच्छा है तो ही ये ब्लेंड होगा। मैं इसको जो नेक्स्ट वाला ड्राइंग है जिसमें मैं ब्लेंडिंग करूँगा, ठीक है, टिश्यू पेपर का मदद से जो ब्लेंडिंग करूँगा उसमें भी यूज़ करूँगा, बट उसमें मैं शेडिंग पे ज़्यादा फोकस नहीं दूंगा। इसलिए आप देखिएगा जो चा, वाइट चारकोल से जो ब्लेंडिंग है वो ज़्यादा अच्छे से नहीं होगा, वो ज़्यादा फाइन नहीं होगा। इसमें जितना फाइन हो रहा है, स्मूथनेस आ रहा है, वो ज़्यादा नहीं होगा, बिकॉज मैंने शेडिंग अच्छे तरीके से किया है। ओके, मेन मोटिव है कि आपको शेडिंग अच्छे तरीके से करना है, उसके बाद आप उसमें कुछ भी करो वो अच्छा ही दिखेगा। अब बड़े-बड़े आर्टिस्टों को देखिए, जैसे हो गए सीजर सैंटोस हो गए, एंड्रूज, बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं फॉरेन के, तो उनके आर्टवर्क को आप देखिए, स्केचिंग एंड डेवर के जो वीडियोस हैं उसको आप देखिए, उसमें आप देखिएगा जो कर रहे हैं ना वो, वो बिल्कुल भी ब्लेंडिंग में फोकस नहीं करते हैं। वो करते हैं किसमें, स्ट्रोक्स में, ज़्यादातर स्ट्रोक्स होते हैं। आप जितने भी प्रोफेशनल, अगर आपके पास बुक होगा, प्रोफेशनल जो स्केचिंग के बुक्स होते हैं, उसमें आप देखिएगा कि ज़्यादातर जो स्केचेस होते हैं वो लाइन बेस्ड होते हैं, हैचिंग होते हैं, उसमें क्रॉस हैचिंग हो गया, नॉर्मल हैचिंग हो गया, वन व्यू हैचिंग हो गया, वो ज़्यादातर वैसे ही होते हैं, ठीक है। उस पर फोकस करना है। यहाँ पर आप एक चीज़ पे नोटिस कीजिए कि ज़्यादातर मैंने जो गोल चीज़ें, राउंड चीज़ें होती हैं उनको चूज़ किया, बिकॉज स्टिल लाइफ में या फिर नॉर्मल अपने जो ड्राइंग्स हैं उसमें ये गोल चीज़ों को, स्ट्रेट चीज़ चीज़ों को तो हम इजीली बना पाएंगे। जैसे एक बोर्ड हो गया, एज शीट हो गया, बॉक्स हो गया, वो तो स्ट्रेट है, उसको हम बना लेंगे। बट जो गोल चीज़ें हैं, जो सर्कल चीज़ें हैं ना, उनको बनाना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। इसलिए मुझे डिफ़िकल्ट लगा तो इसलिए मैंने चूज़ किया कि हाँ ये डिफ़िकल्ट है, इसको करने में मज़ा आएगा, इसलिए मैंने चूज़ किया। वैसा कुछ मोटिव नहीं था, बट हाँ अच्छा लगा इसलिए मैंने चूज़ किया स्टिल लाइफ को। देखिए अभी मैं यहाँ पर डार्क पोर्शन है, इस जगह में डार्क है, बहुत ज़्यादा डार्क है। यहाँ पर आप रेफरेंस में देख सकते हैं कि कितना यहाँ पर डार्क है, ठीक है, इसलिए मैं यहाँ पर डार्क कर रहा हूँ ज़्यादातर, ओके। और यहाँ पर भी थोड़ा बहुत डार्क है, शाइन आ रहा है, शाइन जगह को मैं बिल्कुल ही छोड़ रहा हूँ, शाइन को मैं उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा हूँ, शाइन जगह को मैं आप छोड़ दीजिए, जिसमें शाइन आ रहा है ना उस जगह को छोड़ दो, उसके बाद जब आप हल्का फुल्का शेडिंग करोगे, लगेगा कि हाँ यहाँ पर हल्का शेडिंग होना चाहिए, उस जगह को फिल कर दो हल्का शेडिंग से। ओके, और ये देखिए यहाँ पर नीचे का एरिया जो है ना बहुत ज़्यादा डार्क है, इसलिए मैं यहाँ पर आर्ट लाइन का जो टेन बी पेंसिल है उसका यूज़ कर रहा हूँ, because this is a very dark pencil, इसलिए मैं यहाँ का यहाँ पर इसका यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए जो अच्छे से शेडिंग में यहाँ पर ज़्यादा अच्छे से जो ज़्यादा पेशेंस के साथ मैं नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल शेडिंग कर रहा हूँ। और इन सारे शेडिंग्स को लोग ज़्यादा इम्पोर्टेंस देंगे, जो आर्ट में इंटरेस्टेड हैं या फिर जो आर्ट में एक्चुअली बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो चुके हैं, आर्ट मास्टर जिसको हम बोलते हैं, वो ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें करेंगे कि इसने ऐसे कैसे किया। आपको ज़्यादा स्मूथनेस ज़्यादातर आप करते हो तो लोग बोलते हैं हाँ इतना स्मूथ कैसे किया, ये बोलते हैं लोग। तो आपको लगता है कि स्मूथनेस ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ऐसा नहीं है, रफनेस उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। आप रफ टेक्सचर कैसे करते हो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। स्मूथनेस आपके ड्राइंग में आ जाएगा। आप जितना ड्राइंग इम्प्रूव करोगे, जितना आप अपने आर्टवर्क को इम्प्रूव करोगे, जितना अपना आर्ट के प्रति जो नॉलेज है उसको बढ़ाओगे ना, उतना ही आपका ड्राइंग इम्प्रूव होगा और सेम बेस्ट आपका पेंसिल स्केचिंग इम्प्रूव होगा। और अगर आपका पेंसिल स्केचिंग इम्प्रूव हुआ तो आपका पेंसिल स्केचिंग में जो स्मूथनेस है वो ज़रूर आएगा। ठीक है, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। ओके, देखिए मैं अभी इस हैंडल को ड्रॉ कर रहा हूँ, जो काफ़ी ज़्यादा मुझे ये जो स्टिल लाइफ है इसको करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आया, सच में बहुत ज़्यादा मज़ा आया। आप चाहो तो ऐसे ही कुछ स्टिल लाइफ को आप ड्रॉ कर सकते हो, बिल्कुल ड्रॉ कर सकते हो ऐसे ही कुछ स्टिल लाइफ को, डेफिनेटली आप करो। और मैं बता दूँ कि ये जो स्टिल लाइफ्स है ना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे हर एक मतलब जो आर्ट जर्नी है उसके लिए स्टिल लाइफ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो बहुत लोग क्या करते हैं, सिर्फ पोर्ट्रेट्स ही बनाते रहते हैं और कुछ नहीं करते, ठीक है। पोर्ट्रेट्स बनाते रहते हैं, वाटर कलर में कर रहे हैं तो लैंडस्केप सिर्फ बनाते रहते हैं, बट स्टिल लाइफ अगर आप बनाओगे ना इतना ज़्यादा मज़ा भी आएगा और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बिकॉज़ और, और ये लाइफ स्टिल लाइफ बनाओ नहीं, नहीं किया, फ़ोटो को ले लिया एक, आप कोशिश करो क्या एक जगह पे दो बॉटल रख दो, उसके बाद कुछ जार या कुछ भी रख दो, तो उस समय आप इसको बनाओ, ठीक है, तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके ड्राइंग के लिए। नहीं तो उतना अच्छे से आप ऑब्ज़र्व नहीं कर पाओगे, उतने अच्छे से आप देख नहीं पाओगे, पहले तो प्रॉब्लम आएगा। मैं अभी बना तो रहा हूँ बट अगर मैं इसको बहुत आगे बनाता, बहुत ज़्यादा पहले बनाता ना, तो मुझे प्रॉब्लम आता। अभी थोड़ा बहुत इम्प्रूव हुआ है मेरा आर्ट, इसलिए ये अच्छा थोड़ा बन रहा है, बट ज़्यादा टाइम नहीं दिया इसलिए उतना अच्छा तो बना नहीं है। बट स्केचिंग का जो मेन जो मोटिव है, मेन जो स्केचिंग हम इसी को बोलेंगे कि फास्टली कुछ बना देना, इसको ही एक्चुअल में स्केचिंग बोला जाता है। स्केचिंग का मतलब लोग समझ लेते हैं कि पेंसिल ड्राइंग, पेंसिल ड्राइंग है, बट स्केचिंग का जो मेन मोटिव है वो है उस चीज़ का फास्टली एक कुछ भी बना देना, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं अभी क्या कर रहा हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। बोल, ये बोल के चारों तरफ डॉट डॉट जैसे हैं, मतलब स्पॉट हैं, वाइट स्पॉट, तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, एक उसी का इम्प्रेशन दे रहा हूँ। वाइट चारकोल पेंसिल को उसमें थोड़ा थोड़ा रफ करके उसी का इम्प्रेशन दे रहा हूँ, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर बोल का जो नीचे का जो शाइन है, जो टेबल में जो शाइन गिर रहा है ना, उसको मैं रफली ड्रॉ कर रहा हूँ, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। इसी को स्केचिंग बोलते हैं। एक्चुअल में यही जो मैं कर रहा हूँ अभी, इसी को स्केचिंग बोलते हैं। नहीं कि आप Blanding करने लग जाओ, आप कुछ भी करने लग जाओ, इसको शेडिंग नहीं बोलते, ठीक है। इसको स्केचिंग नहीं बोलते, सॉरी, इसको स्केचिंग नहीं बोलते। स्केचिंग का मेन जो मतलब है वो यही है कि आप रफली कुछ करो, रफली कुछ भी करो। और ये स्केचिंग मतलब आप पेंसिल ड्राइंग समझ रहे हो तो वो नहीं है। स्केचिंग मतलब है कि oil paint, acrylic, water colour, कुछ भी एज अ थर्टी मिनट में करो। अभी मैं इसको बनाने के लिए कुछ इन चीज़ों का यूज़ करूँगा। सबसे ज़्यादा तो मैं टिश्यू पेपर का यूज़ करूँगा, बिकॉज टिश्यू पेपर लोग बहुत यूज़ करते हैं और वो सबसे ज़्यादा स्मूथ रिजल्ट देते हैं, तो इसके लिए मैं अभी इसको यूज़ करूँगा। देखिए अभी यहाँ पर सबसे पहले जैसे उस ड्राइंग को मैंने बनाया, उसको ऐसे ही मैं बनाऊँगा इसको, ठीक है। अभी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, जस्ट ये चेंजेस होगा कि मैं इसमें ज़्यादा शेडिंग पे नहीं फोकस करूँगा, इसमें मैं Blanding पे ज़्यादा फोकस करूँगा, ठीक है। फ़िलहाल तो शेडिंग अच्छे तरीके से हो रहा है, बट जो बिगिनर्स है उनसे शेडिंग अच्छे तरीके से होता है नहीं। प्रैक्टिस करने के लिए हम बोलते हैं, बट प्रैक्टिस हो तो रहा है बट बहुत कम इम्प्रूव होता है। बट हाँ, जितने आर्टवर्क सब बनाओगे, जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना इम्प्रूव होगा। बट अभी देखिए मैं अभी इसमें शेडिंग पे ज़्यादा फोकस नहीं, एक रफली जो टेक्सचर है वो मैं दे रहा हूँ, वैसा ही कुछ। देखिए इसको अच्छे तरीके से ऑब्ज़र्व कीजिए, इसको अच्छे तरीके से देखिए कि मैं कैसे कर रहा हूँ। ये जो मैं बना रहा हूँ ना, फिर आप अपने आर्टवर्क जब बनाओगे, देखिए कैसे मैं रफली बना रहा हूँ, उसमें एक स्ट्रेट लाइन देखने को मिलता था, इसमें कैसा लाइन देखने को मिल रहा है। आप बहुत, आप, आप में से बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं इसको जानबूझ के ऐसे कर रहा हूँ, बट जो बिगिनर्स हैं, या फिर मैं जब बिगिनर था तब मैं ऐसे करता था। ये बेस्ट एग्जांपल है मुझे लगता है कि जब मैं बिगिनर था तब मैं ऐसे ही करता था, इसलिए मैं आपको ऐसे ही दिखा रहा हूँ कि कैसे करते हैं बिगिनर, ठीक है।
तो अभी इसको अच्छे तरीके से देखिए कि आप अपने आर्टवर्क में ऐसे करते हो क्या नहीं। ओके, और जब आप अपना आर्टवर्क करो या फिर कुछ भी एक स्टडी कुछ भी करो, आप इस चीज़ को देखना कि आप जो मैं अभी कर रहा हूँ उस चीज़ को अवॉइड करो और जो मैंने किया था, जो ये स्टिल लाइफ है जो रेडी है, उसको आप अपने आर्टवर्क में इम्प्लीमेंट करो। ये ट्राई करना पहले बारे में नहीं होगा। अब देखिए मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, वाइट चारकोल का यूज़ कर रहा हूँ, बट फिर भी देखिए जितना ज़्यादा स्मूथनेस वहाँ पर आया था उतना ज़्यादा यहाँ पर आ रहा है। इसमें लाइंस बहुत दिख रहे हैं, यहाँ पर बिल्कुल स्मूथ है, ठीक है। कितना ज़्यादा वाइट चारकोल का यूज़ कर रहा हूँ उसके बाद थोड़ा बहुत हो रहा है, बट ऊपर में देखिए बहुत लाइंस है। यहाँ पर देखिए ऐसे हैं, यहाँ पर देखिए, और इसमें मैं ज़्यादा शेडिंग पे नहीं टाइम लगा रहा हूँ। ओके, ये हो गया। अभी मैं क्या करूँगा, ब्लेंड करूँगा टिश्यू पेपर की मदद से। देखिए मैं ब्लेंड कर रहा हूँ, देखिए डिफरेंस आप देख पा रहे हैं, बोला था मैंने कि डिफरेंस। यहाँ पर देखिए डार्क एरियाज देखिए, डार्क एरियाज को मैं दिखा रहा हूँ, इसको देखिए डार्क एरियाज को आप देख पा रहे हैं, डिफरेंस आप देख पा रहे हैं, जो डिफरेंस है एक्चुअली में वो आप देख पा रहे हैं। तो कितना ज़्यादा डिफरेंस है आप समझ पा रहे हैं। इसको आप अच्छे तरीके से देखिए, ये हर एक आर्टवर्क में होगा। आप इसको अच्छे तरीके से देखिए और देख के समझिए, और ये सारे चीज़ें आपको अपने आर्टवर्क में नहीं इम्प्लीमेंट करना है। जो मैंने किया था उसको इम्प्लीमेंट करिए। इन सारे चीज़ों को आप अब तक अगर अपने आर्टवर्क में इम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो अभी के अभी रोक दीजिए इस आर्ट, इस चीज़ को, नहीं तो ये बढ़ता ही रहेगा। और जो Blanding का जो गलत जो आपने समझ समझा है कि Blanding टिश्यू पेपर और सर Blanding स्टम्प्स और कॉटन बड्स और ब्रश की मदद से चीज़ों को स्मूथ करना है, वैसा नहीं, आप पेंसिल से भी Blanding कर सकते हैं। अच्छे से बिल्कुल यूनिफॉर्मली लेयर दीजिए और Blanding कीजिए, क्या प्रॉब्लम है। ठीक, देखिए यहाँ पर मैं अभी बिल्कुल भी फोकस नहीं कर रहा हूँ। एक देखिए ऐसे ही लोग करते हैं, जो सारे बिगिनर्स हैं ना वो ऐसे ही करते हैं। ज़्यादा आउटलाइन पे, ज़्यादा ड्राइंग पे, ज़्यादा शेडिंग पे, ज़्यादा हैचिंग पे फोकस नहीं करके वो क्या करते हैं, डायरेक्ट Blanding पे जा चले जाते हैं। और कोई कोई तो ऐसे हैं कि Blanding स्टम्प पे जो ग्रेफाइट लगा हो, हुआ होता है उनको वो यूज़ कर लेते हैं। हाँ, उनका यूज़ होता है डेफिनेटली, बड़े बड़े आर्टिस्ट उनका यूज़ करते हैं, बट अभी आपका जो ये नहीं है कि अभी आप भी फर्स्ट में ही इसको यूज़ कर लें। अभी देखिए यहाँ पर चारकोल का यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए वैसे ही मैं एक टेक्सचर दे रहा हूँ, देख लीजिए यहाँ पर। ओके, तो फ़िलहाल तो ऐसे ही हो रहा है, बट आप ट्राई कीजिएगा कि ऐसे नहीं करके जो मैंने किया था वैसे बनाने का। डेफिनेटली अगर आप अच्छे तरीके से करोगे और आप, आप अगर मेरा शेडिंग का जो Tutorial है उसको अच्छे तरीके से देख, देखोगे तो आप इन दोनों में डिफरेंस देख पा रहे होगे। और ऐसे ही इम्प्रूव कीजिए, ओके। और please subscribe my channel, bell notification button को ऑल कर देना और लाइक करना अगर आपको पसंद आया तो, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much watching this video. See you in the next one. Okay, till then, bye bye.